ओके, हम लोग रेनफेड Agriculture को समझेंगे। देखो सबसे पहली बात, बिहार के जिस प्रांत में हम लोग रहते हैं, तो एक्चुअली बिहार सिचुएटेड हमारा ईस्टर्न साइड में, तो ईस्टर्न साइड में होने के कारण हमारे पास जो रेन का एक बहुत अच्छा सोर्स होता है कि हमारे यहाँ रेन होती है, वो भी बहुत ज़्यादा रेन होती है, जिसके कारण कि जितने भी हमारे फार्म्स होते हैं, खेत होते हैं, उसमें ज़्यादा स्पेशल हम लोगों को कोई मीडियम नहीं लाना पड़ता है जिससे कि वहाँ पे पटनी कराया जा सके। तो इसीलिए यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं रेनफेड Agriculture को, जिसको हम लोग बारनी कृषि भी कहते हैं। एक्चुअली ये क्या होता है तो समझाता हूँ। Still the agriculture of Bihar is highly dependent on south west monsoon of India. देखो आप इस चीज़ को ध्यान से समझिए कि हमारे बिहार में जो कृषि है ना, तो वो डिपेंड करती है कहीं ना कहीं से दक्षिणी पश्चिमी मानसून से। अब दक्षिणी पश्चिमी मानसून के पीछे कारण क्या है? देखो सबसे पहले ये मानसून एक रिटर्निंग मानसून होता है और एक गोइंग मानसून होता है। तो दक्षिण पश्चिम से जो मानसून आता है उसी के ऊपर हमारे यहाँ डिपेंडेंसी होती है। और एक्चुअली हमारे जो प्लेसमेंट है बिहार का वो ईस्टर्न साइड में है और हमारे पास में ही आपको बंगाल की खाड़ी है। तो ये भी एक काउज होता है कि लोग डिपेंडेंट हो जाते हैं किसके ऊपर, मानसून के ऊपर में। तो वो लोग इंतज़ार करते हैं, जितने भी फार्मर्स होते हैं हमारे बिहार के, वो वेट करते हैं कि जब मानसून आएगी तभी वो लोग सोइंग करेंगे, मतलब जो बीज गिराने का जो कंडीशन होती है उसको वो मानसून के टाइम में ही करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है वीड्स। आप लोग देख सकते हो राइट साइड की इमेज में, इस वाली इमेज में हम लोग देख सकते हैं कि एक किसान के हाथ में वीड्स है। तो देखो वीड्स एक बहुत बड़ी समस्या आती है फार्मर्स के लिए। क्यों आती है? क्योंकि ये एक ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो अनचाहे होते हैं, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन मदर नेचर ने हर पेड़ को जीने के लिए एक वातावरण दिया है। तो इसलिए होता क्या है, weeds directly deplete the soil nutrients and moistures thus reducing, reducing the crop yield. <clears throat> देखो आप इस चीज़ को समझना क्या होता है। देखो जितने वीड्स होते हैं ना, इनका बढ़ने का जो ग्रोथ रेट होता है इन कंपैरिजन अदर प्लांट्स के बहुत ज़्यादा होता है। होता क्या है, जैसे कि अब इमेजिन कीजिए हम पर स्क्वायर मीटर, एक स्क्वायर मीटर में हमने दस ग्राम यूरिया डाला, तो इस दस ग्राम यूरिया में जो हो पर स्क्वायर मीटर जो होगा, एक मीटर स्क्वायर जो एरिया होगा, जैसे कि हम लोग ये जो एरिया होगा इसमें दस ग्राम यूरिया की नीड है। लेकिन क्या होगा, इसमें जितने भी हम लोग छोटे-छोटे आपको बीज डालेंगे, वो बीज को वो न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाएगा, बल्कि वहाँ पर जो हमारे इस प्रकार के वीड्स हैं, ये वीड्स उस न्यूट्रिएंट्स का इस्तेमाल करने लगते हैं और वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं when it is compared to बीज, मतलब जो सीड हम लोग डालते हैं। एक्चुअली अब इमेजिन कीजिए हमने यहाँ पर धान की, धान का बीज डाला था, तो धान का बीज डाला था तो यहाँ पे धान को उगना चाहिए ना, तो धान की जगह पे क्या होता है ना, ये खरपतवार उग जाते हैं और वो भी इस मात्रा में उगते हैं कि जो पहले से बीज डाला गया है उसका डेवलपमेंट ढंग से नहीं हो पाता है।
तो खरपतवार सीधे मिट्टी के पोषक तत्वों और नमी को समाप्त कर देते हैं, जिससे फसल की उपज भी क्या हो जाती है हमारी, कम हो जाती है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा सीड रिलेटेड इशू। देखो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है हमारे बिहार में। तो due to exorbitant prices of seed, a majority of farmers, specially small and marginal farmers, are deprived of good quality seed. देखो सबसे पहली बात, हमारे यहाँ के जो किसान होते हैं वो गरीब किसान होते हैं, हम्म, गरीब किसान होते हैं। तो जितने गरीब किसान होते हैं उनमें प्रॉब्लम क्या होती है कि वो लोग समय समय पर उतने ज़्यादा बैंक से लोन नहीं ले पाते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ के किसान के पास जब तक प्लॉट ज़्यादा बड़ा नहीं होगा तब तक उसको सरकार पैसे नहीं देगी। अब किसी के पास पाँच कट्ठे का प्लॉट है तो कभी आप ये नहीं उम्मीद कर सकता है वो व्यक्ति कि उसको दो लाख रुपया या तीन लाख रुपया मिल जाएगा। तो उस केस में उसको क्या करना पड़ता है, तो किसी आदमी के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ता है। नेक्स्ट है, due to stable prices of urea and increases of price of potash and phosphorus, farmers use more urea than potash and phosphorus. देखो यहाँ पर ये एक प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम क्या है कि सबसे पहली बात हमारे यहाँ तो आप देख सकते हो हमारे यहाँ यूरिया का कारखाना है। एक्चुअली यूरिया बाई प्रोडक्ट होता है किस चीज़ का, तो पेट्रोलियम का। देखो बताता हूँ, पेट्रोलियम का हमारे यहाँ रिफाइनरी है बरौनी में। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पे जो बाई प्रोडक्ट आता है हमारा यूरिया, तो अब देखो जैसे ही अगर कि सरकार हमारे यहाँ रेट को इंक्रीज़ कर देगी, अब जैसे इमेजिन कीजिए अगर यूरिया के रेट को इंक्रीज़ करती है तो किसान इस चीज़ के लिए आंदोलन कर लेंगे। तो इस चीज़ को बच, इस चीज़ से बचने के लिए क्या करती है, यूरिया का रेट को स्टेबल कर देती है सरकार। क्या कर देती है, इसके रेट को स्टेबल कर देती है, मतलब स्थिर कर देती है। अब रेट स्थिर हो गया और अन्य प्रोडक्ट्स जैसे कि पोटास हुआ, फास्फोरस हुआ, तो पोटास फास्फोरस को ना वो लोग क्या करेंगे, उसका रेट को ऊपर कर देते हैं और नेक्स्ट जो हमारे ये सब प्रोडक्ट है इसका रेट को वो लोग क्या कर देते हैं, ऊपर कर देते हैं। जिसके कारण क्या होता है कि जितने भी किसान होते हैं वो अपने खेत में यूरिया का ही इस्तेमाल बहुत आयत से करने लगते हैं। और जिसके कारण क्या होता है ना कि जो खेती हो रही है हमारे स्टेट में तो उसमें जितना प्रोडक्ट मिलना चाहिए वो प्रोडक्ट समझिए तो एक तरीके से कंटामिनेटेड होके आता है, क्योंकि जहाँ पोटास, फास्फोरस, यूरिया, साथ साथ में कैल्शियम और अन्य चीज़ों का इस्तेमाल होता है हमारे किस चीज़ के लिए, तो खेती करने के लिए, वहाँ पर इन चीज़ों को लोग छोड़ देते हैं, जिसके कारण प्रॉब्लम आती है। अब यहाँ पे सको एक और चीज़ है, एमएसपी वगैरह होती है, जो मार्केट का प्राइस होता है जो सरकार तय करती है, वो सब भी तय नहीं किया जाता है। साथ साथ में इनएडिक्वेट मार्केटिंग एंड प्रोसेसिंग, देखो बहुत बड़ी समस्या आती है कि हमारे यहाँ मार्केटिंग की अच्छी व्यवस्था नहीं है। देखो बिहार में प्रोडक्शन ऐसा नहीं है कि अच्छा नहीं होता है, आप देख सकते हो गेहूँ, इस प्रकार के गेहूँ के दाने बहुत अच्छे होते हैं, जो हर प्रकार के जितने भी फर्टिलाइजर्स होते हैं, अलग अलग फर्टिलाइजर्स जिसकी ज़रूरत होती है उस हिसाब से जब खेत में दिया जाता है तो इस प्रकार का हाई यील्ड आपको दाने मिलते हैं। लेकिन फिर क्या होता है, ये दाने तो बन गए, अब जब तक मार्केट नहीं होगा, देखो सबसे पहली बात, कोई भी किसान अगर किसी चीज़ को बनाता है तो वो सारा का सारा तो खुद के लिए इस्तेमाल नहीं करेगा, तो वो क्या करेगा, उस चीज़ को मार्केट में सेल करेगा। लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि एमएसपी वगैरह अच्छे से तय नहीं किया जाता है सरकार के द्वारा, जिसके कारण किसानों को क्या करना पड़ता है, कम दाम पे कम प्रॉफिट लेकर के उसको मार्केट में अपने प्रोडक्ट्स को सेल करना पड़ता है। नेक्स्ट क्या होता है, फ्लड एंड ड्रॉट। देखो हमारे बिहार बिहार में जो नदर्न साइड ऊपर वाला है, ऊपर वाले में फ्लड आता रहता है, आप देख सकते हो इधर में आपको फ्लड बहुत आएगा, लेकिन नीचे हमारे जो सदर्न साइड है यहाँ पे ड्रॉट्स आता है, D R O U G H, मतलब एक तरफ में बाढ़ आता है और दूसरे तरीके तरफ में सूखा आता है। देखो सूखा होने के कारण क्या है, इधर की नदियाँ हैं जो हिमालयन रिवर है, यहाँ वाली जो नदी है हिमा हिमालय की है, और नीचे में क्या होता है यहाँ पे पठारी नदियाँ हैं। तो आपको ये चीज़ मैंने पिछले वाली क्लास में बताया था कि जो हिमालयन नदियाँ होती हैं उसको ज़रूरत नहीं होती है ज़्यादा बारिश की, क्योंकि वहाँ पे वाटर का सोर्स ऑलरेडी रहता है। लेकिन जो पठारी नदियाँ होती हैं इसको ज़रूरत होती है यहाँ पर बारिश होने की। अगर बारिश होगी तभी वहाँ की नदियों में पानी आएगा, किस तरफ में, साउथ साइड वाले में, साउथ बिहार में। अदर देन दैट पानी आने का कोई चांस ही नहीं बनता है। नेक्स्ट हम फ्लड एंड ड्रॉट्स को अच्छे तरीके से समझते हैं। यहाँ पे क्या कहते हैं कि Bihar experiences both flood and droughts simultaneously. देखो बिहार का नॉर्थ साइड में एक ही टाइम में आप देखोगे कि उधर बाढ़ आया हुआ है नॉर्थ में, और उसी टाइम में साउथ साइड में क्या होगा कि वहाँ पर ड्रॉट्स मतलब सूखा आया रहता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर क्या है। <clears throat> फिर उसके बाद आप देखिए इस मैप से आप लोग को समझिएगा, यहाँ पर जो ब्लू कलर का आपको टर्कीज वाला कलर यहाँ पे मैप पे ऐड किया हुआ है, ये जो जगह है यहाँ पर बहुत ज़्यादा बाढ़, ये बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। तो आप यहाँ पर बाढ़ देखिएगा, और बचा हुआ जो ये पार्ट हमारा है, कौन कौन सा पार्ट देखिएगा, जमुई, बांका। देखो बांका में तो ऑलरेडी है, यहाँ पर वाटर का सोर्स आपको मिल जाएगा, यहाँ पे वाटर का सोर्स है। लेकिन ये जो जमुई का एरिया है, नवादा का एरिया है, फिर गया का ये प्रांत हुआ, औरंगाबाद हुआ, रोहतास हुआ, तो यहाँ पर एक्चुअली वाटर के लिए ना थोड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि इधर में जो प्लेट्यू है वहाँ से पानी जो आता है जिस नदियों के माध्यम से, वो नदियाँ सालों भर पानी नहीं दे सकती हैं, जस्ट बिकॉज कि ये पठारी नदियाँ हैं, इधर रेन होगी जब झारखंड के साइड में चाहे उत्तर प्रदेश के साइड में इधर रेन बरसात होगी तभी इधर पानी आने का चांस बनता है। फिर उसके बाद है quick facts on major crop of Bihar. ये कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसकी हम लोग अभी चर्चा करने वाले हैं, आप लोग ध्यान देखिए। कमोडिटीज़, देखो सब चीज़ हिंदी में करना पॉसिबल नहीं था, मैं सबका हिंदी आपको बता दूंगा यहाँ पर। मेन नोट्स जब आपको पीडीएफ अवेलेबल कराई जाएगी उसमें आपको हिंदी में कंटेंट मिल जाएगा। कमोडिटीज़ का मतलब आप समझ सकते हो कौन कौन सी वस्तुएं हैं, और क्रॉप का मतलब आप लोग जानते हो, क्रॉप मतलब कौन कौन सा, मतलब जो भी चीज़ हम लोग उपजाते हैं खेत में वो अनाज वगैरह, वो क्रॉप्स कहलाते हैं।
तो सबसे पहला मेजर क्रॉप्स बिहार का कौन कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा बिहार में राइस की खेती होती है, व्हीट चावल की, व्हीट गेहूं की, मेज मक्का की, पल्स दाल और लास्ट में शुगर केन, इतने चीज़ों की खेती यहाँ पे होती है। हमारे बिहार में कौन कौन सा फ्रूट्स जो बिहार का इंपॉर्टेंट है, जो इंपोर्ट भी एक्सपोर्ट भी किया जाता है अन्य कंट्रियों के साथ में, तो हमारे यहाँ बनाना, बनाना कहाँ पे होगा, तो गंगा के तराई एरिया में बनाना का बहुत ज़्यादा खेती की जाती है। उसके बाद पपीता, पपीता किस जगह पे, तो ऐसा एरिया जहाँ पे गंगा का तराई एरिया ख़त्म होता है और खादर एरिया शुरू होता है, वहाँ पे पपाया की खेती होती है। वैसे पपाया की खेती देखा जाए तो पिछले दशक में, मतलब बीते दस साल में बहुत कम हो गई है, just because of radiation, non ionization वाली जो रेडिएशन होती है। आप लोग अपने घर के पास में टावर्स देखते हो किस चीज़ के, तो सैटेलाइट कम्युनिकेशन के साथ साथ में हमारे घर के ही पास में इंटरनेट का और साथ साथ में सेल्यूलर टावर्स लगे रहते हैं, तो वहाँ से नॉन आयोनाइजेशन की रेडिएशन निकलती है, जिसका डायरेक्ट इफेक्ट हमारे पपाया के फ्रूट पे पड़ता है, क्योंकि पपाया का जो फ्रूट होता है उससे पहले उसमें जो फल आते हैं वो फल उस रेडिएशन को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो इसके लिए नॉन आयोनाइजेशन रेडिएशन को ख़त्म किया गया था। तो इसी कारण से आपको पता होना चाहिए हमारे बिहार में थ्री जी जो होती है, आपको पता होना चाहिए हमारे बिहार में थ्री जी सर्विसेज को हंड्रेड परसेंट से बंद कर दिया गया है और हमारे बिहार में टू जी और फोर जी ही अभी कार्यरत है। आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। तो एक्चुअली नॉन आयोनाइजेशन वाली जो रेडिएशन हुआ करती थी वो थ्री जी में बहुत ज़्यादा थी, ये एक्सट्रीम मात्रा में थी, जिसके कारण जितने भी आसपास के जो लीची का फूल हुआ, फिर पपाया हुआ, गुआवा हुआ, इसके फूल उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते थे और वो टूट कर गिर जाते थे। तो इसीलिए सरकार ने क्या किया, धीरे से गवर्नमेंट ने एक प्लान सर्कुलर लागू किया, किसके लिए, टेलीकॉम ऑपरेटर के लिए, और उन्होंने थ्री जी को हंड्रेड परसेंट से बंद कर दिया। तो आपको एक बात पता हो, पता नहीं भी होगी, लेकिन आश्चर्यचकित मत होना आप इस चीज़ को सोच करके। वैसे मैं बता देता हूँ थ्री जी हमारे बिहार में नहीं चलता है। एयरटेल टू जी और फोर जी के नेटवर्क पर ही अभी ऑपरेट कर रहा है। फाइव जी आएगा तो वो समझिए तो वो आयोनाइजेशन रेडिएशन होगा ही नहीं, वो सेल्यूलर नेटवर्क टू पॉइंट फोर जी को हर्ट्ज को इस्तेमाल नहीं करेगा, जबकि वो फोर जी हर्ट्ज को इस्तेमाल करेगा और फाइव जी हर्ट्ज को इस्तेमाल करेगा। तो इसीलिए वो ज़्यादा अच्छा टेक्नोलॉजी है। तो फाइव जी आने दीजिए और भी चीज़ें अच्छी होती चली जाएंगी। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है मैंगो। आम बहुत अच्छे से हमारे यहाँ होता है, हमारे यहाँ का आम ब्रिटेन वगैरह भी जाता है। गुआवा, अमरूद, जैसे वैसे तो अमरूद उत्तर प्रदेश का फेमस है वैसे, लेकिन बिहार का भी अमरूद जो रेड कलर का अमरूद होता है वो इंपोर्ट किया जाता है। वाटरमेलन, तरबूजा, तरबूजा कहाँ पे खेती होती है? तरबूजा की खेती मैक्सिमम गंगा के तराई रीजन में होती है। मस्क मेलन आप लोग जानते होंगे, खरबूजा कहा जाता है इसको बच्चों। <clears throat> खरबूजा की खेती भी तरबूजा के साथ ही करी जाती है। तरबूजा जो होता है ये ज़्यादा वाटर यील्डिंग होता है, मस्क मेलन कम वाटर यील्डिंग होता है। तरबूजा का जो खेती होता है ये आसान होती है, लेकिन मस्क मेलन की खेती मुश्किल होती है। उसके बाद लीची, हमारे बिहार का लीची एक ऐसा प्रोडक्ट है जो वर्ल्ड वाइड फेमस है बिहार का, याद रखना आप लोग। लीची कहाँ का आता है? तो मुजफ्फरपुर और कुछ जो एरिया है हमारा पूसा का, वहाँ से लीची इंपोर्ट की एक्सपोर्ट किया जाता है। नेक्स्ट है पाइनएप्पल। देखो पाइनएप्पल की खेती हमारे यहाँ रोहतास में होती है और साथ साथ में रोहतास के साथ साथ में जब हम लोग नॉर्थ बिहार में देखते हैं तो वहाँ पे चंपारण में होती है। गूसबेरी, आप लोग गूसबेरी जानते होंगे। गूसबेरी आपको कहा जाता है जामुन, जामुन जानते हो बच्चों, तो उसको गूसबेरी कहा जाता है। जामुन की भी खेती होती है, लेकिन जामुन का इस्तेमाल मैक्सिमम हमारे इन स्टेट ही हो जाता है, जस्ट because कि गूसबेरी को बाहर भेजा नहीं जा सकता है, वो बहुत ही वो मतलब नाजुक फल होता है और ये ख़राब होने का बहुत ज़्यादा चांसेस भी रहता है। फिर नेक्स्ट है हमारे बिहार के इंपॉर्टेंट वेजिटेबल्स, आप इसको भी ध्यान में रखिएगा कौन कौन सा है। तो आलू, पोटैटो, ओनियन, प्याज, टोमेटो, टमाटर, कॉलीफ्लावर आप लोग जानते होंगे, फूल गोभी, ब्रिंजल, बैगन, चिली मिर्ची, कुकम्बर, कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर कौन सा वाला, एक पत्ता गोभी एक फूल गोभी, ध्यान रखिएगा। बीटर ग्राउड, बीटर ग्राउड कहते हैं करेला को। उसके बाद है बॉटल ग्राउड, कद्दू को, वैसे बॉटल ग्राउड घिउड़ा को भी कहा जाता है। लेडी फिंगर, लेडी फिंगर आप लोग जानते होंगे, लेडी फिंगर भिंडी, कैरोट, गाजर, और उसके बाद पी, पी मतलब आ, मटर, और उसके बाद रेडिश। रेडिश को हिंदी में क्या कहते हैं बताओ आप लोग, रेडिश को हिंदी में क्या कहते हैं बताइए जल्दी से, हम आंसर दे, हम तो सबका बताया लेकिन आप रेडिश का बताओ, रेडिश किसको कहते हैं बताइए, जल्दी बताइए। ठीक है, वेरी गुड, ओके चलिए बहुत बहुत बढ़िया है, सही जवाब दिए मूली। चलो ठीक है, हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्रॉप के बाद। अब लास्ट हमारा चैप्टर कर रहा है, इसीलिए अभी हम लोग आएंगे quick facts on agriculture in Bihar. हाँ मूली सही जवाब है, सही जवाब बच्चों मूली, हमको पता था जवाब आएगा सही। फिर leading producer in Bihar, Bihar में कौन कौन सा प्रांत किस चीज़ के लिए लीडिंग प्रोड्यूसर है, मतलब सबसे ज़्यादा किस चीज़ को उपजाता है। तो सबसे पहले पोटैटो, ये इंपॉर्टेंट, देखो ये BPSC कहाँ कहाँ ये इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बताता हूँ। देखो BPSC के एग्जामिनेशन, उसके साथ साथ अगर आप CDPO देने जा रहे हैं उसकी ये, और आपको पता होना चाहिए जो लोग ग्रेजुएट हैं उन लोगों को मैं बता देता हूँ, ये सब तो ग्रेजुएशन का ही पेपर है। और बिहार SSC, तो बिहार SSC भी बच्चों आने वाला है, तो ध्यान रखिएगा। बिहार SSC में भी अब क्वेश्चन थोड़े से टफ होंगे। मैंने देखा है कि बिहार एसआई में भी क्वेश्चन जब BPSC स्टैंडर्ड का दे दिया था तो बिहार SSC को वो लोग टफ करेंगे ही करेंगे। बस एक बार डीवीओ करके ज्वाइनिंग हो जाने दीजिए सारे कैंडिडेट्स का, उसके बाद इसकी भी वैकेंसी जल्दी ही आ जाएगी। तो नेक्स्ट है लीडिंग प्रोड्यूसर। सबसे देखो बिहार में जो पोटैटो मतलब आलू का जो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है वो कौन कौन सा एरिया है, तो वैशाली, नालंदा और पटना, सबसे ज़्यादा आलू इसी एरिया में होता है। उसके बाद ओनियन, प्याज का जो सबसे बड़ा प्रोडक्श-, प्रोडक्शन करता है वो नालंदा करता है, कटिहार और मुजफ्फरपुर करता है। उसके बाद कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर का प्रोडक्शन में वैशाली, नालंदा और मुजफ्फरपुर अव्वल है। लेकिन इसके बाद भी बिहार के बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पे इन सब चीज़ों की खेती की जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा मैक्सिमम यील्ड और साथ साथ मैक्सिमम प्रोडक्शन किन किन एरिया में होता है, तो इसी सब एरिया में होता है।
अब कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस देखते हैं जो प्रीवियस के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। मैंने जहाँ जहाँ भी देखा बिहार के स्पेशल जो जो पेपर लिए गए थे बीते पाँच छः साल में, सभी से मैंने क्वेश्चन को कलेक्ट किया है। आप देख सकते हो ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट भी रहेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, which district has the highest net sown in area. मतलब क्या कि बिहार का वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा सोइंग होता है। सोइंग का मतलब होता है कि, कि बीज लगाया जाता है, मतलब वहाँ पे लोग खेती करते हैं। तो वो कौन सा एरिया है तो देख लीजिएगा, वो eastern Champaran in Tirhut division. Tirhut जो हमारा प्रमंडल है उसका ईस्टर्न चंपारण के एरिया में सबसे ज़्यादा होता है। और देखा जाए दो दशमलव तिरासी हेक्टेयर ज़मीन का इस्तेमाल लोग खेती के लिए करते हैं। तो यह प्रश्न इंपॉर्टेंट बनेगा कि बिहार में सबसे ज़्यादा जो खेती होती है वो कौन से प्रांत में होती है, तो वो ईस्टर्न चंपारण में होती है, वो भी तिरहुत डिवीज़न के। नेक्स्ट है, which district has the lowest sown in area. Bihar में सबसे कम खेती किस जगह पे होती है, तो शिवहर, ये भी तिरहुत में है। ध्यान रखिएगा दोनों तिरहुत का ही एरिया है, तिरहुत में ही सबसे ज़्यादा और सबसे कम खेती होती है। तिरहुत में सबसे ज़्यादा खेती होगी कहाँ पे, ईस्टर्न चंपारण, पूर्वी चंपारण में, और सबसे कम कहाँ होगी, शिवहर में होगी। Which district has the maximum cropping intensity in Bihar. Bihar में सबसे ज़्यादा क्रॉप कहाँ पे होते हैं, क्रॉप की उपज मतलब जो हम लोग लगाते हैं गेहूँ, चावल, मक्का, वो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, तो कोसी डिवीज़न के सहरसा में सबसे ज़्यादा क्रॉप्स उगाए जाते हैं, और वो कितना है, 1.95 लाख हेक्टेयर्स है बिहार देखा जाए तो टोटल। उसके बाद है नेक्स्ट है, which district has the minimum cropping. सबसे कम क्रॉपिंग कहाँ होती है, तो भोजपुर, पटना डिवीजन का भोजपुर में सबसे कम होती है, याद रखिएगा। ये 2017-18 का रिपोर्ट है, हर साल रिपोर्ट बदलते रहती है, लास्ट वाला रिपोर्ट ही मैं आपके सामने ला रहा हूँ। Which district has the highest cultivable land in Bihar. Bihar के किस डिस्ट्रिक्ट में, किस जिले में सबसे ज़्यादा लैंड है जहाँ पे लोग कल्टीवेशन करते हैं। कल्टीवेशन का मतलब खेती करते हैं। तो बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा लोग खेती करते हैं, तो वो <clears throat> मगध, मगध ध्यान रखिएगा, मगध डिवीजन के, मगध प्रमंडल के गया, गया जो है वहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग खेती करते हैं। वहाँ पे सबसे ज़्यादा खेती नहीं करते हैं, सबसे ज़्यादा भूमि है जहाँ पर खेती करी जाती है। The top three mango producing district of Bihar. Bihar में सबसे ज़्यादा आम कहाँ पर प्रोड्यूस किया जाता है, तो दरभंगा, ईस्ट चंपारण और मुजफ्फरपुर। ध्यान रखिएगा ये तीनों का तीनों हमारा नदर्न बिहार में, मतलब बिहार को हम लोग जो ऊपर वाले नदर्न साइड में गंगा के ऊपर नदर्न, गंगा के नीचे को हम लोग सदर्न मानते हैं। तो आम का सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है वो दरभंगा, ईस्ट चंपारण और मुजफ्फरपुर में होता है। पूरे देखा जाए बिहार का 24% आम यही तीन डिस्ट्रिक्ट पैदा किए थे 2018 और 19 में। नेक्स्ट है, which district is largest producer of litchi in Bihar. Bihar में सबसे ज़्यादा लीची कहाँ पे उपजाया जाता है? तो मुजफ्फरपुर इन तिरहुत डिवीजन। ध्यान रखिएगा तिरहुत डिवीजन के अंदर में मुजफ्फरपुर आता है, सबसे ज़्यादा लीची बिहार में यही उपजाता है। और याद रखना बिहार के मुजफ्फरपुर का ही लीची हाल ही में ब्रिटेन भेजा गया है और मुजफ्फरपुर के ही लीची को ज्योग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन का टैग भी दिया गया है। The largest producer of banana in Bihar. Bihar में सबसे ज़्यादा बनाना उपजाने वाला कौन सा जगह है? तो तीन जगह है, ध्यान रखिएगा, कटिहार, वैशाली और मुजफ्फरपुर। यह तीन जिले हैं जहां पर बनाना सबसे ज़्यादा उपजाया जाता है। तो आशा करते हैं आप सब चीज़ों को समझ गए होंगे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे agriculture से रिलेटेड बिहार के। देखो बिहार में जहां भी क्वेश्चंस आएंगे किस चीज़ से रिलेटेड agriculture से, वो मैं आपको हमेशा जब भी अगर बाय द वे फ्यूचर में और भी क्वेश्चंस मिलते हैं तो उसको अवेलेबल मैं करा दूंगा। तो ये वाली जो क्लास थी हमारी agriculture की टोटल यहीं पे कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस आप देख रहे हो ये प्रीवियस के एग्जामिनेशन में बच्चों पूछे गए हैं, आप इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे मेंशन किया है। नीचे के क्वेश्चंस जो हैं कुछ जैसे कि सबसे आम का जो सबसे बड़ा प्रोडक्शन करने वाले कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, ये भी है BPSC का प्रीवियस क्वेश्चन भी है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन है कि सबसे कम कहाँ पर अम, मतलब बीज बोया जाता है, तो वो तिरहुत डिवीजन में सीवर, सेकंड नंबर क्वेश्चन ये भी पूछा हुआ है। तो जो भी क्वेश्चंस पूछे हुए हैं मैं उसको यहाँ पर मेंशन कर दिया था।